हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल फ्रेंड्स आज हम देखिए थ्री कलर से छोटी छोटी टिकिया मनाएंगे और इन टिक्कियों से आप टेबल कवर बना सकते हो डॉलमेट बना सकते हो पुशन कवर बना सकते हो पुजातिल्यासन बना सकते हो उनको जोड कर आप अपने ज़रत की चीज बना सकते हो, यहां पर हम टिकी बनाना सीखेंगे, ति देखे, सबसे पहले हम वाइट कलर लेंगे, और यहां पर हम रिंग बना लेंगे, इस तरह से, देखे, हमने रिंग तयार कर लिए है, अब हम इस पर वर्क करेंगे, एक, दो, दो चीज हमने बना ली है, अब इस रिंग के ओपर हमें बारा सिंगल करोशिय करने है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार है, और ये बार है, देखे, ट्वैल हमने यह आपर सिंगल करोशिया कर लिए है, अब इस धागे को पकड़कर, टाइट खीच देंगे, देखे, इसको हमने खीच दिया है, और ये देखी, जहां से हमने इसको दोचेन बना कर शुरू किया था, वहाँ पर इसको जोइन कर देना है, इस तरह से, तो ये फर्स्ट राउंड हमारा कम्प्लीट हो गया है, ये देखे, अब यहाँ पर हम, एक, दो, तीन, चार, देखे, चार चेन हमने यहाँ पर ले ली, अब धागे को दो बार राउंड करेंगे, और नेक्स्ट चेन के अंदर हम यहाँ पर, दिखिए, ट्रिपल क्रोशिया करेंगे, इसको हम तीन बार बंद करेंगे, एक, दो, तीन, तो ये ट्रिपल क्रोशिया हो गया, फिर धागा दो बार लेंगे, और नेक्ट चेन के अंदर से हम लोग उठाएंगे एक, दो, तीन, तीन बार इनको बंद किया तो यहार पर यह ट्रिपल क्रोशिया हो गया तो यह देखिए यहाँ पर हमने स्टार्टिंग में तो यह चेन बनाई चार फिर दो बार हमने ट्रिपल क्रोशिया कया टोटल यहाँ पर यह तीन बार हो गया अब लास्ट में देखिए एक, दो, तीन, चार चार चेन बना लेंगे और यहाँ पर आगे वाली चेन में हम देखे सिंगल स्टिस्स को अटेश कर देखे इस तरह से यहाँ पर एक पत्तिस की बन गई है एक, दो, तीन, चार चार हमने यहाँ पर ट्रिपल क्रोसिया इसके कर लिए है अब यहाँ पर देखिए एक, दो, तीन, चार चार चेन हमने बना ली, दागा दो बार लिया अब आगे वाली चेन के अंदर ट्रिपल क्रोसिया करेंगे फिर धागा दो बार लेंगे फिर इससे आगे वाली चेन के अंदर ट्रिपल क्रोशिया देखिए यहाँ पर हमने चेन बनाई दो बार हमने ट्रिपल क्रोशिया किया जो यह चेन हमने बनाई थी इसको भी हम एक ट्रिपल क्रोशिया में काउंट करेंगे अब हम फिर से चेन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार और आगी वाली जो चेन है यहाँ पर इसको अटेस्ट कर देंगे, सिंगल स्टिच से, देखिए दो पत्या इसकी बन गई है, एक, दो, तीन, चार, चार चेन बना ली, धागा दो बार दिया, और यहाँ पर ट्रिपल क्रो कंप्लीट करेंगे, फिर दिखाएंगे, यह देखिए, राउंड इसको हमने कंप्लीट कर लिया है, अब इस वाइट धागे को हम यही पर कट कर देंगे, अब यहाँ से हम इसमें ग्रे कलर लगा लेंगे, देखिए, यहाँ से जो हमने चार चेन बनाई थी, जो यह यहाँ से, यह देखिए, एक, दो, तीन, चार, चार चेन हमने बना ली, धागा दो बार लेंगे, और यह देखिए, यहाँ पर, यहाँ से इसको, सिंगल क्रोश या, सोरी क्रोश या उपको डालेंगे, और यहाँ से हम लूप उठाकर, ट्रिपल क्रोश या बना लेंगे, एक तो यह चार चेन होगी, और यह यह ट्रिपल क्रोश या होगया, तो दो बार होगए, अब यहाँ से, लोग उठाना है, एक, दो, तीन, तीन बार इसको बन किया, तो यहाँ पर देखिए, तीन बार हमने, ट्रिपल क्रोश या कर लिय अब चेन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार चार चेन बनाने के बाद देखिए यहाँ पर जो हमने चेन बना रखी है जो लाश्ट वाली चेन है यहाँ पर इसको जोइंट करतेंगे सिंगल क्रोशिया करतेंगे इसको सिल्पिस्टी से इसको जोइंट करेंगे यह देखे इस तरह से इसको हमने जोइंट कर लिया अब फिर से यहां पर एक दो तीन चार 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 चेन बना ली दागा दो बार लेंगे अब हमें इसके उपर वर्थ करना है देखिए जो चेन हमने बनाई थी यहां पर एक तो यह चेन हो गई एक तो तीन तीन बार की को बंद कर दिया और यह ठिरी की चेन हो गई देखे यहां पर हमने बनाई चार बार और यह ट्रिपल क्रोर्श या तो टोटल यह दो बार हो गया तीन तीन बार ट्रिपल क्रोर्श या फिर दागा दो बार लेंगे और यह देखे चार बार यहां पर हमने ट्रिपल क्रोर्श या बना लिया यह देखे अब यह देखी यह जो पत्ती है यहां पर इसको हम जोन्ठ करतेंगे हिए जो हमने चार चेन बनाया थी लास्ट वाली चेन के अंदर से हम लोप उठाएंगे और इससलिपश्टीस का जोन्ट कर Janet यह देखिए फिर से हम एक दो तीन चार चेन लेंगे दागा दो बार लेंगे और यहां से देखिए लूप उठाएंगे और ट्रिपल क्रोसिया बना देंगे देखे, दो बार हो गया, एक, दो, फिर धागा दो बार लपेटेंगे, यहां से लूप उठाएंगे, और देखिए, ट्रिपल क्रोशया बना देंगे, तो तीन बार हो गया, और चोथी बार यहां पर चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, यहां पर तो हमें ट्रिपल क्रो और जो यह दिखिए, यह जो हमने चेन बना रखी है, यहाँ पर इसको स्लिपी स्ट से जोइन कर देंगे, इस तरह से बन गई है पत्ती, फिर से एक, दो, तीन, चार चेन लेंगे, धागा दो बार लपेटेंगे, और यहाँ पर हमें वर्क करना है, एक, दो, तीन बार इसको काउंट होगी यहाँ पर, एक, दो, तीन, और जब हम इस पर वर्क करेंगे, छोथी बार भी हम यहाँ पर डबल, यह ट्रिपल क्रोसिया ही बनाएंगी, यह ट्रिपल क्रोसिया हो गया, अब इसको यहाँ पर इसके साथ हम अटैच कर देंगे, यहाँ से देके लूप उठा हालेंगे, और इसको जोइनकर दे, इस अर्ले Sum, पूरा राउंट करेंगे, यह देखे अब हम अपने राउंड के end में आ गए है, यहाँ पर इसको हमने इस तरह से परानागर चोड़ दिया, इसको State कहां ता इसको Clip स्टिच से जोइन करके देफार अगा निये बिया 나쁜 है, इस तरह से पूर राउंड हम कंप्लेट कर चुके हैं यह धाका कट करेंगे अब हम इसमें थर्ड कलर लगाएंगे यह दिखे कुछ इस तरह से दिखेगा हम अब हम इसमें थर्ड कलर लगाएंगे दिखिए कि चार कोर्णर है यहां से तो यहां से हम थर्ड कलर इसमें लगा लेंगे जो हमने चार चेन बनाई थी एक, दो, तीन और जे लाष्ट वाली चेन है यहां से लोप उठाएंगे और देखिए यहां से कलर हम इसमें जोइन करेंगे एक, दो, तीन, चार चार चेन बना ली दहा का दो बार लेंगे और यहां से लोप उठाकर ट्रिपल क्रोस्या बना लेंगे तो यह triple crochet हो गया और एक यह chain हो गई पिर आगे वाली chain के अंदर से loop उठाना है और यहाँ पर एक बार बंद किया दो बार और यह तीन बार तो triple crochet हो गया अब हम देखिए chain बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, चार chain हो गई और यहाँ पर देखिए जो हमने chain बना रखिये इसके जो first chain है यहाँ पर इसको जोइंट करतेंगे इस तरह से देखिए इसके पत्ती बन गई है यहाँ से इसको हमने जोइंट कर लिया इस धागे को हम साथ में दबा देंगे यहाँ पर अब देखिए हमें इसके उपर वर्क करना है जो हमारी यह चार पत्तिया है ना तो बीच में हमें इस तरह वर्क नहीं करना हमें चार उपर साइड में यहाँ पर वर्क करना है तो अब देखिए एक, दो, तीन, चार, चार पर ही ट्रिपल क्रोशिया हो गया धागा दो बार लेंगे फिर से ट्रिपल क्रोशिया बनाया फिर धागा दो बार लेंगे और फिर से यहां पर देखिए ट्रिपल क्रोशिया हम बना लेंगे हैं कि even हमने the Uu уш के बाद ये तिनवा ठिपल ग्रोई से इसंडोय टोटल ये चार बार होग यह आधिए चार टिपल्य को से defend मृड़ strengthen कर दे trabalh हुआ कि हम उन्हीं कर दिए इसंड्वर होने के बाद है भी इसको यहां पर हम क्लिक्र अपर हम स्चार देखिए जो यह चार चेन हमने बनाई थी लास्ट वाली चेन के साथ इसको स्लिप स्टिच से जोइन कर देंगे इस तरह से फिर से हम चेन बनाएंगे एक दो तीन चार धागत दो बार लेंगे और यहां से देखिए लूप उठाएंगे यहां से ट्रिपल क्रोशिया बना देंगे दो ट्रिपल क्रोशिया हो गए आगे वाली चेन के अंदर से लूप उठाएंगे तीन ट्रिपल क्रोशिया और फिर यहां से लूप उठाएंगे यह देखिए छोथा ट्रिपल क्रोशिया हो गया यहां पर चार भार हमने ट्रिपल क्रोशिया कर लिए अब इसको जो यह वाली पत्ती है इसके साथ जोइंट कर देंगे स्लेपी स्टिच से यह देखिए यहां से यहां से लूप उठाना है और इसको जोइंट कर देखें अभे में इस पत्ति पर वर्क करना है एक दो तीन चार चार चेन बना लिए दागा दो बार लिया और नेक्स चेन के अंदर से देखिए लूप उठाएंगे यहां से और ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे फिर दो बार दागा लापेटा फिर यहां से लूप उठाया और ट्रिपल क्रोशिया बना लिया तीन बार हो गया अब चोथी बार हम चेन बनाएंगे एक दो तीन चार और देखिए, यहां से जो यह चेन हमने बनाईती, यहां से हम लूप उठाएंगे और सिलिपिस्टिस्टिस को जोइंट कर देंगे, अब हम एक, दो, तीन, चार चेन बना लेंगे, और इसके उपर हमें वर्क करना है, तो यहां पर बना लेंगे, ट्रिपल क्रोसिया, यह दो ट्रिपल क्रोसिया हो गए, धागा दो बार लिया, तीसरा ट्रिपल क्रोसिया, और यह फूर्थ ट्रिपल क्रोसिया, अब इसके साथ यहां पर हम जोइंट कर देंगे, सिलिपिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस्टिस् को हमें लूप उठाना है और slip stitch को जोइन कर देंगे पूरा राउंड हम इसी तरह से इसका complete करेंगे यह देखिए यह राउंड भी इसका हमने complete कर लिया है अब लास्ट में इसको यहां पर हम जोइन करेंगे यहां से जहां से हमने इसको start किया था यहां से देखिए एक लूप अब इसमें हम वाइट कलर लगाएंगे यहां से देखिए यहां से हमें लूप उठा लेना है और वाइट कलर यहां से जोइन करेंगे इस तरह से एक दो तीन चार चार चेन बनाने के बाद धागड दो बार लेंगे और यहां से लूप उठा कर इसको से त्रिपल करोश्या बना देंगे और एक, दो, तीन बार इसको बंद गिया, तो यह triple crochet हो गया, एक हम ने четыre chain बनाई थी, totally, दो बार triple crochet हो गया, और ये, तीश्यरी बार triple crochet, और जो चोथी बार है, इसको हम यहाँ पर chain बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार देखें, चार चेन बना ली अब यहाँ पर जो हमने चेन बना रखी है यहाँ से हम लूप उठाएंगे यहाँ से और स्लिपिश्टिश्टिस को जोइन करेंगे देखें इस तरह से अब हमें यहाँ पर भी इसके वर्क करना है तो चार चेन बनाएंगे एक, दो, तीन, चार धागा दो बार लेंगे और यहाँ पर यह देखें जो ट्रिपल क्रोसिया है इसके उपर हमें वर्क करना है एक, दो, तीन बार इसको बंद किया तो ट्रिपल क्रोसिया दो बार हो गया ये थर्ड ट्रिपल क्रोशीय और देखिए फॉर्थ ट्रिंपल क्रोशीय यहाँution बने चार बार ट्रिपल क्रोशीय बना लिया अब इसको इसके साथ हमें जोड़ना है तो यहाँ से हम देखिए यहाँ से लूप उठाएंगे और इसके साथ इसको जोइंट करतेंगे यहां से इस तरह से, फिर से एक, तो, तीन, चार, चार चेल लेने के बाद ट्रिपल क्रोसिया बनाएंगे, दागा दो बार लपेटा, फिर से ट्रिपल क्रोसिया, और ये, चोथी बार ट्रिपल क्रोसिया, चार हमने ट्रिपल क्रोसिया कर लिए, अब देखिए, यहां से इसको जोइं करना है यह जो पत्ती है यहां से द है हो देखिए जो Где चार-जेन हम ने बना रखिए लास्ट वाली-चेन के साथ हम इसको में जोइंट करतें इंगे से कि छेसेव मनाएंगे दागा 2 भार लेंगे ट्रीपल कोरी कि फिर यह बना लेंगे फिर से दागा दो बार लेंगे ट्रिपल क्रोस यहाँ तीन बार हो गया और चोथी बार हम यह चार चेन बनाएंगे और इसको यहाँ पर स्लिप इस्टिश के साथ जोइंट कर देंगे इसे देखिए अब इसके बाद यहाँ पर वर्क करना है इस पर हमें चार बार ट्रिपल क्रोस यहाँ बनाना है फिर इसके साथ जोइंट करेंगे यहाँ पर चार बार ट्रिपल क्रोस यहाँ पर इसके साथ जोइंट करेंगे फिर इस पत्ति पर आएंगे इस पत्ति को हम ऐसे ही बनाएंगे जैसे य Kerry बनाई हैं इसको भी बना लेंगे के बाद यह Bab pendant करेंगे MICHAEL क्ट करेंगे दिखाते हैं यह देखिए ठीपSPア क कक अग्रम इन isolator हेग्र कलर से कंप्लीट कर लिया है और यहां से इसको छोड़ दिया है यहां से हम इसके साथ इसको जोड़ देंगे इसले इसको छोड़ा है तो देखे कैसे जोड़ना है यहां पर हमें चार बार ट्रिपल क्रोसिया बनाना है एक तो starting में तो 4 chain बनाई फिर दो बार triple क्रोसिया अब यहाँ पर हमें 4 chain बनानी है तो यह 4 chain बनाने से पहले यह loop हम यहां से एक बार निकालेंगे यह दिखिए जो यह पत्ती है यह वाली तो यहां से यहां से इस loop को निकाल देंगे इसको हमने ऐसे छोड़ दिया है और यहां से निकालने के बाद देखे इस तरह से निकालने के बाद चार चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, और चार चेन बनाने के बाद इसको यहां से जोइंट कर देंगे, सिलिप स्टिच से यह देखें इस तरह से, अब यहां पर एक, दो, तीन, चार, चार चेन बना लेंगे, और चार चेन बनाने के बाद यह देखिए, यहां से, जो क्रोशिय होग डालना है और इस लूप को निकालना है कि यहां से निकालेंगे इस तरह से और यहां पर देखे दो बार धागाल पेट कर अब इसके उपर हमें वर्क करना है यहां से तो टृपल क्रोशीय बना लेंगे, एक चैन हो गए चार की, और एक बार हो गया टृपल क्रोशीय, दो हो गए, तीन, और ये चार, देखे चार टृपल क्रोशीय हो गए, अब यहां से इसको सलिप स्टिच से दिखे इस तरह से जोइंट करेंगे, और जोइन करने के बाद यहाँ पर चेन बना लेंगे एक, दो, तीन, चार चार चेन बनाने के बाद फिर यह दिखिए एक, दो, तीन, चार चार जो हमने ट्रिपल क्रोशिया बनाया इसके लास्ट वाले के यहाँ से हम इसको लूप को निकाल देंगे और धागत दो बार लेकर यह दिखिए यहाँ पर हम ट्रिपल क्रोसिया बना लेंगे एक, दो, तीन और एक यह चार की चेन हो गई तो चार ट्रिपल क्रोसिया हो गए इसके बाद यहाँ पर इसको स्लिप स्टिच से जोइंट करेंगे इस तरह से एक, दो, तीन, चार चेन बनाने के बाद फिर से देखिए यहाँ से इस लूप को हम निकालेंगे और लूप निकालने के बाद यह दिखिए धागत दो बार लपेटेंगे और यहाँ से हम ट्रिपल क्रोसिया बना लेंगे एक दो और यह तीन और एक यह चार की चेन हो गई तो चार बाट यहाँ पर ट्रिपल क्रोसिया हो गया अब इसके साथ इसको यहाँ पर देखिए जोइंट कर देंगे इस तरह से यहाँ से एक दो तीन क चार चेन बनाने के बाद यह देखिए यहाँ से इस लूप को निकाल कर इस तरह से इसको जोइंट कर देखे इस तरह से यह इसकी टिक्की जुड़ जाएगी आप इसको कितना भी बड़ा बना सकते हो यह देखिए इसको हमने जोड़ दिया है और जब हम इसमें और टिक्की बनाएंगे अगर हमको दो साइड से जोड़ना है तो इसकी बाउंडरी हम दो साइड से बाद में बनाएंगे जोड़ते होए जैसे हमने आपर इस साइड से बनाएए यह देखिए इस तरह से इसको जो बना सकते हो तो अगर आपको मेरी बनाई हूं डिजाइन पसंद आए हूं तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें ज्यादा श्यायर करें और बैल आइकन प्रेस करना ना बूलें तो मिलते हैं अगले वीडियो में थेंक यू